आज हम बात करेंगे आपके जो लैपटॉप होता है उसका बैक बॉटम खोल के आप उसको क्लीनिंग कैसे कर सकते हैं, उसमें एसएसडी कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं या फिर आप उसकी अदर सर्विस कैसे कर सकते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पर एचपी का लैपटॉप लिया हुआ है। आप वो भी अदर ब्रांड का लैपटॉप ले सकते हो, जैसे एचपी है, डेल है, लेनोवो, आसूस या अदर जो भी कंपनी के लैपटॉप आते हैं वो आप ले सकते हो। लैपटॉप का बैक बॉटम खोलने के लिए सबसे पहले आपको एक स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत पड़ती है और उसके बाद एक स्लाइडर की ज़रूरत पड़ती है स्क्रू ड्राइवर के अलावा। उसके बाद आपके लैपटॉप के पीछे जितने भी स्क्रू होते हैं यहाँ पर, जैसे जो भी स्क्रू जहाँ से निकलता है आपको वो स्क्रू वहीं पर लगाना है। यहाँ पर जैसे मुझे जितने स्क्रू ऊपर दिख रहे हैं वो स्क्रू मैं यहाँ पर एक एक करके खोल दूंगा। उसको खोलने के बाद, और ये जो एचपी का लैपटॉप है इसकी जो पट्टी होती है एक आगे एक पीछे, ये लैपटॉप सपोर्ट के लिए होती है ताकि आपके लैपटॉप पे ज़्यादा स्क्रैच ना आए इसलिए। और उसके पीछे भी यहाँ पर दो से तीन स्क्रू होते हैं, वो भी आपको निकाल देने हैं। इसकी एक ये दोनों पट्टी होती है, दोनों पट्टी के नीचे स्क्रू होते हैं, वो आपको निकाल देने हैं। यहाँ पर मैं वही करने वाला हूँ कि इसके पीछे मुझे जितने स्क्रू दिखेंगे मैं सारे स्क्रू निकाल दूंगा। उसके अलावा और भी मुझे यहाँ पर कई सारे स्क्रू दिख रहे हैं, वो भी मैं निकाल देता हूँ। और लैपटॉप खोलते टाइम आपको बहुत सारी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ती हैं। और उसके अलावा जैसे अगर आप लैपटॉप खोलते टाइम जो भी स्क्रू जहाँ से निकल रहा है आपको वो स्क्रू वहीं लगाना है। जैसे मोस्ट ऑफ जो आगे फ्रंट साइड में जो स्क्रू आते हैं वो छोटे स्क्रू आते हैं और जो बैक साइड में स्क्रू आते हैं वो बड़े स्क्रू आते हैं। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि कोई भी स्क्रू आपको गलत तरीके से नहीं लगाना है। अगर आपने कोई भी स्क्रू गलत तरीके से लगाया तो शायद वो स्क्रू की वजह से आपका लैप, मदर, लैपटॉप का मदरबोर्ड शॉर्ट होने के चांस बढ़ जाते हैं। इसलिए आपको ये चीज़ का भी बहुत ध्यान रखना है। ये पट्टी जब भी आप, अगर आपका एचपी का लैपटॉप है और इस टाइप की अगर पट्टी निकालो तो उसके पीछे जो गम वाली पट्टी होती है वो भी होती है, इसलिए आपको उसका भी ध्यान रखना है कि आपको पूरी पट्टी अगर ज़बरदस्ती खींच दोगे तो आपको ये फिर से चिपकानी पड़ेगी और चिपकाने के लिए आपको मार्केट में से कुछ सामान ख़रीदना पड़ेगा और आपको ये बहुत महंगा पड़ जाएगा। उसके अलावा यहाँ पर जो मुझे स्क्रू दिख रहा है, मुझे यहाँ पर जितने स्क्रू दिख रहे हैं वो मैं स्क्रू यहाँ पर एक एक करके निकाल देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर ये पीछे रख के मैंने सारे स्क्रू निकाल दिए हैं और जितने स्क्रू निकल गए हैं ठीक है, जो नहीं निकले हैं उनको भी हम निकाल देंगे। यहाँ पर मैं एक बार और चेक कर लेता हूँ कि यहाँ पर सारे स्क्रू अपने निकल गए हैं। उसके अलावा मैं यहाँ पर एक स्लाइडर की जगह मैंने यहाँ पर एक पतली चीज़ इस्तेमाल करूँगा क्योंकि मुझे लैपटॉप खोलना आता है, इसलिए मैं इसका इसका इस्तेमाल यहाँ कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर धीरे धीरे करके और नीचे से ऊपर की तरफ मैं यहाँ पर दबाव दूंगा लैपटॉप पे, इसके बैक बॉटम पे, ताकि ये लैपटॉप यहाँ पर आराम से खुल जाए। उसके लिए मैं यहाँ पर धीरे धीरे ये लैपटॉप खोल लेता हूँ और इसको खोलते टाइम आपको ऐसे ही इस तरह से लैपटॉप खोलना है और जल्दबाजी नहीं करनी है। और लैपटॉप की जो ऊपर की डिस्प्ले होती है आपको वो पॉसिबल हो तो आधी ही खोलनी है। अगर आप पूरी खोल के डिस्प्ले फिर आप खोलोगे तो शायद आपके यहाँ पर इंचेस जो होती हैं उनके डैमेज होने के चांस बढ़ जाते हैं। यहाँ पर जैसे मैं इसको खोल रहा हूँ तो ये खोलते टाइम भी काफ़ी प्रॉब्लम दे रहा है क्योंकि ये लैपटॉप थोड़ा पुराना हो गया है, इसके हिसाब से ये लैपटॉप खोलने में थोड़ा तकलीफ़ दे रहा है।
और शायद ये लैपटॉप पहले कभी नहीं खुला हुआ, ये सब फर्स्ट टाइम खुल रहा है। और यहाँ पर मुझे डीवीडी राइटर के ऊपर भी नज़र गई, तो मैं यहाँ पर ये जो डीवीडी राइटर है उसको भी निकाल दिया है। उसको निकालने के बाद और भी मैं यहाँ ट्राई करूँगा कि कोई भी और स्क्रू तो नहीं रह गया है। आपको इसी तरह से ही सारे स्क्रू चेक कर लेने हैं, उसके बाद खोलना है। यहाँ पर मैं इसको नीचे रख देता हूँ और उसके बाद मैं इसको पीछे से खोलने का ट्राई करूँगा। इसको पीछे से ये जो लॉक होते हैं उसको बोलते हैं हिंचेस के लॉक। वो हिंचेस के लॉक में कभी-कभी क्या होता है कि अपना जो बैक बॉटम होता है वो फंस जाता है, जिसके हिसाब से अपना लैपटॉप खोलने में काफ़ी तकलीफ होती है। तो मैं इसको पीछे की तरफ से आराम से खोलने का ट्राई करूँगा और आप भी इसी तरह से घर पर अपना लैपटॉप खोल सकते हो। पर खोलते टाइम आपको ये बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। ध्यान रखना, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाई गई है। हम इस, हम आपको किसी भी तरह का ऐसा कोई सलाह नहीं दे रहे हैं कि आप इसको घर पर खोलने का ट्राई करें। बस हम आपको सिखा रहे हैं कि आप इस तरीके से अपने घर पे काम कर सकते हो। यहाँ पर और भी कुछ चीज़ों का, जैसे यहाँ पर जब मैं लैपटॉप खोल रहा हूँ बैक बॉटम, तो कुछ ऐसी चीज़ अड़ रही है कि जिससे लैपटॉप का बैक बॉटम ना खुले। फिर भी मैं यहाँ पर ट्राई करूँगा। ये जैसे लैपटॉप का बैक बॉटम खुल गया है। खुलने के बाद सबसे पहले आपको बैटरी डिस्कनेक्ट कर देनी है। पर मुझे अगर आपको कोई भी काम करना है, रिपेयर सॉरी रिपेयरिंग का करना है या रैम बदलनी है या कुछ भी जो भी वर्क करना है, उससे पहले आपको बैटरी रिमूव कर देना कंपलसरी होता है। लेकिन मैं यहाँ पर आ, इसको करने के बजाय मैं यहाँ पर सिर्फ एम डॉट टू की जो एस एच डी कार्ड होती है उसको मैं यहाँ पर अपग्रेड करने वाला हूँ। अपग्रेड करने के लिए मैं यहाँ पर ये जो बैक बॉटम का ये यहाँ पर एक स्लॉट दिया हुआ है, मैं वो स्लॉट के एक स्क्रू खोलूँगा और वहाँ पर M dot two S D card लगा के इसको M dot two S D card upgrade कर दूँगा। और इस तरीके से आप घर पर अपना लैपटॉप ऐसे ट्राई कर सकते हो खोलने का, लेकिन जब आपको पूरा कॉन्फिडेंस आ जाए तभी ट्राई करना, अदरवाइज़ मत करना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और Birju Infosys को फॉलो ज़रूर करना। इस तरह के हम लॉन्ग वीडियोस आपके लिए और बनाते रहेंगे। तब तक टाटा बाय बाय, और ये वीडियो अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कर देना।